यूही नहीं मैं, मैं बन जाता हूँ खुदरत के कोने कोने से खूबिया खोज लाता हूँ गुनवत्ता की गहराईयों का गोता खोरू हूँ मैं यूही नहीं मैं रजनी गंदा बन जाता हूँ जबकि महाविकास अगाड़ी की बात करें तो कॉंगेरेस के पास 37 विदायक, शेफसेना यूबीटी के पास 15 एनसीपी शरत पवार के पास 13 विदायक और अन्य दलों के दो विदायक, महाविकास अगाड़ी के पास कुल 67 विदायक चुनातियां सभी दलों के सामने, हाली में हुए लोकसभा चुनाव में महाराश्च में मतदाताओं ने गजब फैसला सुनाया जिससे बीजेपी की टेंशन बढ़ गए अब 2024 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी को 900 सीट मिली उसे 14 सीट का नुकसान आपको ये हिसाब समझाता हूँ कि लोकसभा चुनाव को अगर विदान सभा के सीटों में कनवर्ट करें तो आज की डेट में किसका पलड़ा भारी दिखता है तो 2024 में अगर आप देखिएगा ये लोकसभा का आपको बता रहा हूँ लोकसभा में बीजेपी को कितनी सीट आई थी बीजेपी को आई थी 9 सीट माइनस 14 14 सीट का उसको नुकसान हुआ थी शिवसेना एक एकनात शिंदे वाला उसको आई थी 7 सीट और NCP जो अजीत पवार वाली है उसको आई थी 1 सीट कॉंग्रेस को आई थी 13 सीट कॉंग्रेस को 13 और उसको 12 सीट का फाइदा हुआ था प्लस 12 शिवसेना यूबीटी को शिवसेना यूबीटी इसको आई थी 9 सीट और उसे 9 सीट का नुकसान हुआ था मैनस 9 और NCP शरत पवार को आई थी 8 सीट आठ सीट और उसके लिए प्लस फूर था चार सीट का फाइदा हुआ दे लेकिन अब सवाल यह है कि जब आप इस इन लोकसभा सीटों अगर हू बहू विदान सभा सीटों में कनवर्ट करें मतलब अगर यही रिजल्ट रिपीट हो गया विदान सभा तब किसको कितनी सीटे आएंगी अगर आप उसको ऐसे देखें कि इसको अगर आप कनवर्ट करें विदान सभा सीट में तो किसकी क्या स्थिती बैठती है ज़रा देखिए इन सीटों के हिसाब से बीजेपी को बढ़ा था कितनी सीटों पर 79 सीट पर बढ़ा था बीजेपी को शिवसेना शिंदे को शिंदे गुट को इसको है 40 सीट पर बढ़ा था और एन सीट पी अजीत पवार एपी इसको कितनी सीट पर बढ़ा था है मात्र छे और अन्य एक सीट पर अगर आप इसको मिला दीजे तो NDA के लिए आकड़ा बैठता है 126 सीट पर NDA आज की डेट में है अगर लोगसभावा वाला रिजल्ट रिपीट हो गया विदान सभावा अब इंडी गड़ बंदन की अगर बात करें इंडी गड़ बंदन कहां बैठता है कॉंग्रेस को इस हिसाब से अगर बैठ देखेगा तो उसको 63 सीट पर बढ़त है आप देखिए शिवसेना UBT को उसको है 67 सीट पर बढ़त और NCP जो शरत पवार वाली है उसको बढ़त है 33 सीट पर 33 यानि अगर इन तीनों को मिला दीजिए तो इसकी सीटे बैठती है 153 यान अगर लोगसभावाला रिजल्ट रिपीट हो गया तो सरकार बन जाएगी इंडी अलायन्स की क्योंकि सरकार बनाने के लिए 145 सीट चाहिए जो कि अभी 153 वाली सीट में कनवर्ट होता दिख रहा है इंडी का मामला और NDA 126 पर टक जाएगा लेकिन ये तब होगा जब लो गडबंदन की राजनीती में सीटों पर सहमती होनी भी जरूरी है और सीट शेरिंग के मामले में NDA इंडी गडबंदन से आगे निकलता दिख रहा है सूतरों के मताबिक सीटों का बटवारा NDA के अंदर आखरी दोर में 90% सीटों पर समधोरता हो चुका है बीजेपी 158 हर्याना में मिली जीत के बाद बीजेपी जोश में है और महाराज शुक के लिए माइक्रो लेवल पर रणिनीती बना रही है दूसरी तरफ इंडी गडबंदन का कॉन्फिडेंस हिला हुआ लग रहा है वो चुनाव आयूक की निश्पक्षता पर ही सवाल उठा रहा है चुनाव आयूक से इतनी अपिशा करते हैं कि आप इस राज्य का चुनाव हर्याना जैसा मत करिए हर्याना में जो हुआ है पूरी दिश्प की जनता देख रही है चाहे वियम हो चाहे पोस्टल बैलेट हो चाहे जो सत्ता धरी पार्टी की जो सब सामने आई है बाते महारा महाराष्टा में ज्यादा हो रहा है पैसो का खेल चलेगा पूलिस का और यंत्रना का भी मिस्यूज होगा तो यह सब सुनावायोग अपने आपको अगर निस्पक्ष मानती है अपने आपको मानते हम नहीं मानते तो आपको यह करना पड़ेगा यही इन्हों की दिक्कत खेल